Hello everyone, myself Sonesh Thakkar, welcome everybody at Nand classes. मित्रों टेंथ स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स की सीरीज में आज हमारा थर्ड चैप्टर का फोर्टीन पीरियड है, जिसमें दोस्तों हम चैप्टर थ्री एक्सरसाइज 3.2 क्वेश्चन थ्री आगे पढ़ेंगे। लेकिन अगर आपको सेवन्थ पीरियड में मैंने जो टेबल सिखाया था, अगर वो आपने अभी तक अच्छे से परफेक्टली लर्न नहीं किया है तो मेक श्योर आप वापस जाइए, पहले वो देखिए, लर्न कीजिए, एक ब्लैंक पेज में सेल्फ वेरिफिकेशन लीजिए, फिर आगे बढ़िए। क्योंकि दोस्तों जब तक हमारा ये एक्सरसाइज 3.2 कंप्लीट नहीं होगा, ऑलमोस्ट सभी एग्जाम्पल में उस टेबल की रिक्वायरमेंट हमें बहुत ही स्ट्रांगली रहने वाली है। क्लियर? चलिए तो स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री। क्या बोला है? सबसे पहले क्वेश्चन को बारीकी से समझेंगे कि हमें पूछा क्या है और हमें करना क्या है। On comparing the ratios A one upon A two, B one upon B two and C one upon C two, find out whether the lines representing the following pair of linear equations are consistent और इनकंसिस्टेंट। दोस्तों अभी बहुत ध्यान से याद कीजिए, अपने दिमाग को कष्ट दीजिए। मैंने आपको बोला था कि जब भी, भी हमारे पास पेयर ऑफ linear equations होगी तो उसे कब बोल सकते हैं कि वो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। If lines are intersecting we get unique solution, definitely equations consistent है। If we get coincident lines, if we get coincident lines, coincident lines यानी कि दो इक्वेशन एक ही इक्वेशन रिप्रेजेंट करती है, तब ग्राफ में हमें एक ही लाइन मिलती है। दोस्तों इसे कहते हैं coincident lines. At that time क्या होता है, सॉल्यूशन क्या मिलता है हमें, infinitely many solutions we get. दोस्तों उस टाइम पे भी हमारी जो दो इक्वेशंस है वो कंसिस्टेंट है, लेकिन when lines are parallel, if lines are parallel तो क्या होता है, नो सॉल्यूशन। दोस्तों this is the only condition where lines are inconsistent. क्या सुना आपने, when lines are inconsistent. Clear everyone? तो अगर लाइंस इंटरसेक्टिंग है डेफिनेटली वो कंसिस्टेंट है, अगर लाइंस कोइंसिडेंट है वो डेफिनेटली कंसिस्टेंट है, लेकिन अगर लाइंस पैरेलल है तो वो कंसिस्टेंट नहीं है। क्लियर एवरीवन? और लाइन इंटरसेक्टिंग है, कोइंसिडेंट है कि पैरेलल है, वो हमें कैसे पता चलेगा? दोस्तों रेशियो पर से पता चलेगा। वो रेशियो हमने कहाँ पे सीखा था? वो रेशियो हमने सेवन्थ पीरियड में मैंने आपको पूरा एक टेबल सिखाया था, उसमें सीखा था। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। वेरी फर्स्ट एग्जाम्पल दोस्तों, क्वेश्चन थ्री स्टार्ट करने जा रहे हैं। उसमें टोटल हमारे पास फोर एग्जाम्पल है। Second, third and fourth example मैंने यहाँ पे लिखा है और ये हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल जो अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए, the first example is three x plus two y is equal to five, two x minus three y is equal to seven. ये दो इक्वेशन है हमारे पास। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ऑन कंपेयरिंग पहली equation three x plus two y, दोस्तों ये फाइव इज इक्वल टू के इस साइड था तो क्या था, पॉजिटिव, मैंने इस साइड शिफ्ट कर लिया, डेफिनेटली क्या हो गया, नेगेटिव। तो लिख दिया three x plus two y minus five is equal to zero with किसके साथ कंपेयर करेंगे, a one x plus b one y plus c one is equal to zero. इससे प्रीवियसली जो हमने एग्जाम्पल किया था वही सेम प्रोसीजर फॉलो की थी, वही कर रहे हैं अभी भी।
तो क्या होगा दोस्तों, कंपेयर करो three x plus two y minus five, उसकी कंपैरिजन करनी है a one x plus b one y plus c one is equal to zero. तो क्या मिलेगा हमें, हमें मिलेगा a one is equal to three, हमें मिलेगा b one is equal to two और हमें मिलेगा c one is equal to minus five. Clear? चलिए on comparing second equation two x minus three y minus seven, दोस्तों ये सेवन इज इक्वल टू के सामने था तो पॉजिटिव था, इस साइड शिफ्ट हुआ तो नेगेटिव हो गया। उसको किसके साथ कंपेयर करेंगे, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. We get क्या मिलेगा दोस्तों हमें, हमें मिलेगा a two is equal to two, b two is equal to हमें मिलेगा माइनस थ्री और c two is equal to मिलेगा हमें माइनस सेवन। अभी क्या करेंगे दोस्तों, अभी डेफिनेटली रेशियो डिफाइन करेंगे। चलिए तो यहाँ पे लिखेंगे a one divided by a two, a one upon a two क्या हो जाएगा। चलिए ए वन है हमारे पास थ्री, तो यहाँ पे लिख देंगे थ्री और ए टू है हमारे पास टू, तो a one upon a two क्या मिला हमें थ्री बाई टू। उसके बाद b one upon b two, तो दोस्तों बी वन क्या है हमारे पास, बी वन हमारे पास है टू और बी टू हमारे पास है माइनस थ्री, यानी ये मिल गया हमें माइनस टू बाई थ्री। अगर एक ही माइनस है, आप ऊपर लिखो, सेंटर में लिखोगे, नीचे लिखो, बात एक ही है। चलिए उसके बाद फाइंड करेंगे दोस्तों c one upon c two, तो सी वन क्या है हमारे पास, सी वन हमारे पास है माइनस फाइव, तो यहाँ पे लिख देंगे minus five divide by minus seven, minus minus definitely cancel हो जाएगा and finally we have five by seven. तो अभी एग्जैक्टली दोस्तों हमें क्या बताना है, हमें बताना है कि पेयर ऑफ इक्वेशन कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। तो आप ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए कि a one upon a two क्या है थ्री बाई टू और b one upon b two क्या मिला माइनस टू बाई थ्री, यानी हमारा जो पहला ही रेशियो है वो सिमिलर नहीं है। मतलब क्या लिखेंगे, मतलब यहाँ पर लिखेंगे, मतलब यहाँ पर लिखेंगे कि हियर क्या होगा, a one upon a two, a one upon a two is not equal to b one upon b two. Clear everyone? क्या हुआ दोस्तों, a one upon a two is not equal to b one upon b two. So therefore ये कौन सी कंडीशन है, a one upon a two is not equal to b one upon b two, that means lines are intersecting, unique solution, yes equation consistent है। टेबल की जो मैंने सेवंथ पीरियड में जो टेबल सिखाया था उसमें जो पहली दो कंडीशन है वो कौन सी है, intersecting lines and coincident lines. उन दोनों कंडीशन में इक्वेशन कंसिस्टेंट है। और जो आखिरी कंडीशन है कि when lines are parallel we get no solution, सिर्फ वही कंडीशन पे इक्वेशन इनकंसिस्टेंट है। तो यहाँ पे तो लाइंस कैसे मिली, इंटरसेक्टिंग, तो डेफिनेटली यहाँ पे लिखेंगे कि therefore, therefore pair of, pair of linear equations, pair of linear equations are, pair of linear equations are consistent. Clear everyone?
पता चला दोस्तों? तो यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट एग्जाम्पल था ऑफ क्वेश्चन थ्री वो कंप्लीट हुआ। चलिए दोस्तों अभी आगे बढ़ते हैं एग्जाम्पल नंबर टू की ओर। सिर्फ हम इक्वेशंस को चेंज करेंगे क्योंकि बाकी का सारा जो बेसिक है वो वैसे का वैसा ही रहने वाला है। हाँ definitely A one B one C one की वैल्यूज चेंज हो जाएगी, उसी हिसाब से ये इक्वेशन भी चेंज हो जाएगी और definitely A two B two C two की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। और ये जो A one upon A two है वो वैसे का वैसा रहेगा, लेकिन जो उसकी रिस्पेक्टिव वैल्यूज़ है फॉर्मूला सेम रहेंगे, वैल्यूज़ चेंज होती रहेगी। चलिए तो अभी हम स्टार्ट करेंगे, अभी हम स्टार्ट करेंगे। ओके, इसको भी रिमूव कर देते हैं बिकॉज ये चेंज होता रहेगा। ठीक है, चलिए अभी हमारी जो सेकंड एग्जाम्पल है हमारा, तो सेकंड एग्जाम्पल की जो इक्वेशंस है वो यहाँ पर लिखेंगे। क्या है दोस्तों सेकंड एग्जाम्पल की equations? Two x minus three y is equal to eight and the second equation is four x minus six y is equal to nine. Clear? चलिए तो स्टार्ट करते हैं ऑन कंपेयरिंग। सबसे पहले जो वेरी फर्स्ट इक्वेशन है वो लिखेंगे। एट यहाँ पर पॉजिटिव है, इस साइड शिफ्ट करेंगे तो नेगेटिव, नाइन यहाँ पर पॉजिटिव है, इस साइड शिफ्ट करेंगे तो नेगेटिव। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा two x minus three y minus eight is equal to zero. Comparing with a one x plus b one y plus c one is equal to zero, we get a one is equal to क्या मिलेगा two, b one is equal to क्या मिलेगा माइनस थ्री और c one is equal to मिलेगा माइनस एट। अभी दूसरी इक्वेशन लिखेंगे दोस्तों, on comparing, on comparing four x minus six y, four x minus six y minus nine is equal to zero with a two x plus b two y plus c two is equal to zero, we get a two is equal to क्या मिल जाएगा four, b two is equal to क्या मिल जाएगा minus six, c two is equal to क्या मिल जाएगा माइनस नाइन। क्लियर? तो चलिए अभी रेशियो ढूंढेंगे। ए वन क्या है हमारे पास टू, ए टू क्या है फोर, तो डेफिनेटली ये हो जाएगा टू बाई फोर। तो दोस्तों टू बाई फोर क्या होता है one by two, two two ज़ा फोर, इतना बेसिक तो पता ही होगा। अभी बी वन क्या है हमारे पास माइनस थ्री, बी वन हमारे पास है माइनस थ्री, बी टू हमारे पास है माइनस सिक्स, माइनस माइनस क्या हो जाएगा कैंसिल। ठीक है, चलिए आपको सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए था, अदरवाइज ऐसा करने की जरूरत नहीं। माइनस माइनस कट, क्या रह जाएगा three by six, and definitely three by six is what one by two. अभी क्या ढूंढेंगे c one upon c two, तो क्या हो जाएगा सी वन क्या है हमारे पास माइनस एट, सी टू क्या है हमारे पास माइनस नाइन, तो डेफिनेटली क्या हो जाएगा माइनस माइनस कैंसिल और ये हमें मिलेगा एट बाई नाइन। अभी क्या कंडीशन डेवलप हो रही है दोस्तों, तो अभी यहाँ पर लिखेंगे, अभी यहाँ पर लिखेंगे जो कंडीशंस डेवलप हो रही है, तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे कि हियर आप देखिए a one upon a two क्या मिला हमें one by two, b one upon b two क्या मिला वन बाई टू, लेकिन c one upon c two क्या मिला एट बाई नाइन। तो यहाँ पे लिखेंगे कि a one upon a two is equal to b one upon is equal to b one upon b two is not equal to c one upon c two. दोस्तों ये कंडीशन किसके साथ मैच होती है? ये कंडीशन मैच होती है पैरेलल लाइंस के लिए। When we have no solution and when the lines are parallel, no solutions we have, definitely equations are inconsistent. तो यहाँ पे लिखेंगे therefore, यहाँ पे लिखेंगे therefore pair of, pair of linear equations, pair of linear equations are, क्या लिखेंगे दोस्तों, इनकंसिस्टेंट। ठीक है, थोड़ी लैक ऑफ स्पेस हो रही है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ इनकंसिस्टेंट। ठीक है, चलिए आप समझ गए होंगे, pair of linear equations are inconsistent. Okay ठीक है, तो दोस्तों कंसेप्ट क्लियर है आपको कैसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ हमारा सेकंड एग्जाम्पल भी कंप्लीट हुआ। अभी हम आगे बढ़ेंगे थर्ड एग्जाम्पल की ओर। दोस्तों थर्ड एग्जाम्पल में हमारे पास दो इक्वेशन है, three by two x plus five by three y is equal to seven and nine x minus ten y is equal to fourteen. चलिए अभी सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। On comparing three by two x plus five by three y minus seven is equal to zero. दोस्तों ये जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन है उसमें सेवन जो इज इक्वल टू के राइट साइड पे था उसको हमने इस साइड शिफ्ट कर लिया लेफ्ट साइड पे, तो डेफिनेटली कैसा हो गया, नेगेटिव। ओके चलिए तो क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, इस इक्वेशन को कंपेयर कर रहे हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero के साथ। तो we get क्या मिलेगा दोस्तों हमें, डेफिनेटली एक्स का जो कोएफिशिएंट है वो क्या है थ्री बाई टू, और यहाँ पर एक्स का जो कोएफिशिएंट है वो क्या है ए वन, तो डेफिनेटली ए वन क्या मिलेगा थ्री बाई टू, वाई का कोएफिशिएंट फाइव बाई थ्री, वाई का कोएफिशिएंट बी वन, तो बी वन क्या मिलेगा फाइव बाई थ्री। लास्ट में जो कांस्टेंट वैल्यू है वो क्या है माइनस सेवन, और यहाँ पर लास्ट में जो कांस्टेंट वैल्यू क्या है c one, so definitely we get c one is equal to minus seven. चलिए अभी दूसरी इक्वेशन को कंपेयर करेंगे। On comparing second equation nine x minus ten y minus fourteen is equal to zero with a two x plus b two y plus c two is equal to zero, we get क्या मिलेगा दोस्तों, a two is equal to nine, b two is equal to minus ten and c two is equal to minus fourteen. Clear everyone? अभी क्या करेंगे दोस्तों, अभी रेशियो निकालेंगे। जैसे कि, जैसे कि हम ढूंढेंगे क्या आएगा a one upon a two. तो दोस्तों ए वन क्या है हमारे पास, ए वन हमारे पास है थ्री बाई टू और ए टू क्या है हमारे पास नाइन, तो यहाँ पे लिख देंगे नाइन। अभी दोस्तों आपको पता होगा कि न्यूमरेटर का, न्यूमरेटर का जो डिनोमिनेटर होता है वो डिनोमिनेटर में जाता है। आई रिपीट, न्यूमरेटर का जो डिनोमिनेटर होता है वो डिनोमिनेटर में जाता है। तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा हमारे पास, ये टू डिनोमिनेटर में आएगा तो नाइन के साथ मल्टीप्लाई होगा, सो डेफिनेटली नाइन टू ज़ा क्या हो जाएगा एटी। अभी क्या हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, तो ये आंसर मिला हमें वन बाई सिक्स। चलिए अभी दूसरा रेशियो ढूंढेंगे, that is b one upon b two. तो दोस्तों बी वन क्या है हमारे पास, बी वन हमारे पास है फाइव बाई थ्री, तो डेफिनेटली यहाँ पर लिख देंगे फाइव बाई थ्री।
Divided by B two B two क्या है दोस्तों हमारे पास? टेन तो क्या लिखेंगे एग्जैक्टली यहाँ पर लिखेंगे five divided by minus thirty क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया कि न्यूमरेटर का जो डिनोमिनेटर होता है वो डिनोमिनेटर में जाता है तो डेफिनेटली थ्री टेन क्या हो जाएगा? थर्टी तो five divided by minus thirty so क्या हो जाएगा ultimately minus as it is दोस्तों जब एक ही माइनस हो, एक ही माइनस हो तो ऊपर लिखो, नीचे लिखो के साइड में लिखो, बात एक ही है, कुछ फंडामेंटल चेंज नहीं होते। तो क्या हो जाएगा दोस्तों? फाइव वन ज़ा फाइव एंड फाइव सिक्स ज़ा थर्टी तो definitely B one upon B two क्या मिला हमें? माइनस वन बाई सिक्स चलिए अभी C one upon C two ढूंढेंगे। तो सी वन क्या है दोस्तों हमारे पास? सी वन हमारे पास है माइनस सेवन तो यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ पे लिख देंगे माइनस सेवन ठीक है सी टू क्या है हमारे पास? सी टू हमारे पास है माइनस फोर्टीन तो डेफिनेटली लिख देंगे माइनस फोर्टीन अभी देखो, ये माइनस माइनस तो क्या हो जाएगा? कैंसिल तो डेफिनेटली सेवन टू ज़ा फोर्टीन तो ये मिल जाएगा यहाँ पर हमें one by two clear everyone चलिए अभी नोटिस कीजिए। A one upon A two क्या मिला? One by six B one upon B two क्या मिला? माइनस वन बाई सिक्स यानी पहली ही कंडीशन हमें मिल गई कि A one upon A two is not equal to B one upon B two तो डेफिनेटली यहाँ पर हम लिखेंगे डेफिनेटली यहाँ पर हम लिखेंगे कि here here A one upon A two is not equal to B one upon B two दोस्तों, ये किसके लिए कंडीशन है? A one upon A two is not equal to B one upon B two that means lines are intersecting we get unique solution and definitely equations are consistent तो यहाँ पे लिखेंगे कि देयरफॉर देयरफॉर यहाँ पर लिखेंगे कि pair of pair of linear equations pair of linear equations are क्या होगा दोस्तों? कंसिस्टेंट क्लियर एवरीवन चलिए, अभी दोस्तों हमारा जो फोर्थ और फिफ्थ एग्जाम्पल है, ये फिफ्थ एग्जाम्पल हमने ऐड किया है। तो देखिए दोस्तों, फोर्थ एग्जाम्पल बहुत ईजी है which is exactly similar to first and second example तो वो आपके लिए डेफिनेटली होमवर्क में है। Example number five example number five is quite similar to example number three जो अभी हमने किया, और बोल सकते हैं उससे काफ़ी ईजी है। अभी दोस्तों ये फोर्थ और फिफ्थ एग्जाम्पल जो मैंने आपको होमवर्क में दिया है, उसके लिए आपको क्या करना है, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। फिर मैं एक दिन के बाद जितने भी स्टूडेंट्स ने आंसर दिए होंगे वो मैं बता दूंगा किसका आंसर सही है और किसका आंसर गलत है। क्या करना है आपको कमेंट बॉक्स में, कैसे आंसर देना है। जैसे कि मान लीजिए आपका नाम है एक्स वाई जेड, तो आपने अपना नाम लिख दिया एक्स वाई जेड, फिर आप यहाँ पे ऐसा लिखोगे कि फोर्थ एग्जाम्पल क्या है, कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। फिर यहाँ पर लिखोगे फिफ्थ एग्जाम्पल क्या है, कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। क्लियर एवरीवन? तो ऐसे आपको मुझे रिप्लाई देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा एक्सरसाइज 3.2 का जो क्वेश्चन 3 था वो कंप्लीट हुआ। अभी जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम क्वेश्चन 4 कवर करेंगे और वो बहुत ही इजी और इंटरेस्टिंग है। क्लियर? चलिए, तो यहाँ तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.